नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, पिछले दिनों इस बात को लेकर बहस हुई कि संसद में कौन सा शब्द बोला जा सकता है, कौन सा नहीं बोला जाना चाहिए। ये कोई नियम नहीं है, सिर्फ एक सुझाव है और एक सूची बनी है कि ये ये जो शब्द हैं, ये शब्द भविष्य में असंसदीय अर्थात unparliamentary माने जाएंगे, इसलिए इनका प्रयोग जब कभी भी होगा अध्यक्ष को अधिकार होगा कि वो इन शब्दों को कार्रवाई से निकाल सके। अब ये एक अजीब सा प्रश्न है और बहस जो है वो चार दिन चली और चार दिन के बाद जब ये बहस कहीं नहीं पहुंच पाई उसे समाप्त करना पड़ा, लेकिन नियम और जो पुस्तिका है वो बन गई। अब इसमें मित्रों एक बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अब कई वरिष्ठ ऐसे भी प्रतिपक्षी सदस्य हैं जैसे derek obrien, बड़े वरिष्ठ सांसद हैं, उन्होंने स्पष्ट कह दिया कि जिन शब्दों की वर्जना की गई है मैं तो उनका प्रयोग करूंगा, जो आपने कार्रवाई करनी है वो कर लें। अब लोकसभा अध्यक्ष के पास ऐसी कोई शक्ति नहीं है कि ऐसे शब्दों का प्रयोग करने वाले को वो सदन से निकाल दे। सदन से तभी निकाले जाएंगे जब वो सदन की कार्रवाई में बाधा डालते हैं। अगर शब्दों का प्रयोग करते हैं तो शब्दों के प्रयोग के आधार पर ये तो है कि उनके शब्द जो है कार्रवाई से खारिज कर दिए जाएं, लेकिन ये नहीं हो सकता कि उनको उसी आधार पर सदन से ही निकाल दिया जाए। अब उसमें कई बार असभ्य शब्द भी प्रयोग हो जाते हैं, लेकिन असभ्य शब्दों के लिए कोई स्थान नहीं है, ये तो स्पष्ट है। और ये कोई प्रतिपक्ष सदस्य भी नहीं चाहेगा कि अनसिविलाइज्ड असभ्य शब्दों का प्रयोग करे और अनावश्यक रूप से विवाद का केंद्र बने और अनावश्यक रूप से निंदा प्रस्ताव उसके विरुद्ध आए। तो मित्रों, ये एक बड़ी अजीब सी स्थिति है। क्या हम ऐसे शब्दकोश बनाकर जीवन को चला सकते हैं, संसदीय जीवन को, ख़ास तौर से parliamentary लाइफ को? ये संभव नहीं है। अलग-अलग बर्ताव है और उस प्रस्ताव पर, उस बर्ताव पर कार्रवाई भी अलग-अलग तरीके से होती है। मसलन मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। हमारे एक सांसद थे स्वामी ईश्वरानंद, और प्रतिपक्ष के सांसद थे। लोकसभा के चुनाव में करनाल से विजयी होकर संसद में पहुँचे थे और बेहद सादा दिल इंसान। उन्होंने अपने नाम पे कोई जो आवास था वो स्वीकार ही नहीं किया था कि मैं तो आर्य समाज मंदिर में रहूँगा और वहीं से खाना खाकर पैदल आया करूँगा। मतलब उन्होंने अपने पूरे कार्यकाल में एक बार भी कुछ भी स्वीकार नहीं किया, एक बार भी कोई कुछ भी स्वीकार नहीं किया, ये उनकी विशेषता थी। और ये बात आप मानकर चलिए कि इसी विशेषता के चलते उन्होंने कुछ स्वस्थ परंपराओं का अनुसरण किया था जो चर्चा का विषय बनी। एक कोई विधेयक था जिसका विरोध उन्होंने किया और उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये विधेयक जो है ना केवल अनुचित है बल्कि ये धर्म के भी विरुद्ध है, परंपराओं के विरुद्ध है और मैं इसका हवन करूँगा। उन्होंने संसद में ही, भवन में ही हवन करने का प्रयास किया, जिस पर अध्यक्ष ने आदेश दिया कि इनको सदन से निष्कासित किया जाए और इनको हवन की अनुमति नहीं दी जा सकती, सदन में ये संभव नहीं है। ये सही है और बहुत सारे नियम बने हुए हैं, वो स्वीकार्य हैं। अब पिछली बार पंजाब के एक सांसद ने इसलिए सदन में जाकर शपथ ही नहीं ली क्योंकि सदन में कोई शस्त्र लेकर जाया नहीं जा सकता और उनकी शर्त थी कि यदि मुझे शस्त्र ले जाने से रोका गया तो मैं शपथ नहीं लूँगा, और शस्त्र लेकर सदन में प्रवेश की अनुमति नहीं थी। तो ये बहुत सारी ऐसी बातें, घटनाएँ होती रही हैं जब स्थापित परंपराओं, स्थापित नियमों का उल्लंघन हुआ है और उल्लंघन करने वालों को कोई छूट नहीं दी गई। ऐसे ही भाषा के मामले में है, लेकिन ये विवाद चल रहा है निरंतर और उम्मीद करनी चाहिए कि इसका कोई सर्वसहमत और सर्वसम्मत समाधान निकल आएगा। धन्यवाद।